दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका स्मार्ट सेल्फ स्टडी में। RPSC ASST PROFESSOR और कॉलेज लेक्चरर एग्जाम 2020 के लिए इंपॉर्टेंट डाटा लेकर आया हूँ। राजस्थान पॉपुलेशन सेंसस, ये देखिए ऑफिशियल डाटा है, ये आपको पढ़ना ही पड़ेगा। हर साल पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है, किसी न किसी रूप में घुमा कर पूछा जाता है। इसकी आपकी सबसे बड़ी चीज़ें इन डेप्थ स्टडी करनी होगी, वो मैंने मैप्स के माध्यम से, इजीनेस के माध्यम से आपको समझा दूंगा। आप प्लीज़ इसको फॉलो कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं और अगर वीडियो ज़्यादा लंबा जा रहा है तो हो सकता है हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो चलते हैं। तो पहली बात ये सेंसस के बारे में देख लेते हैं। सेंसस एक्चुअली फिफ्टीन सेंसस है राजस्थान में जो हुआ है और जो इंडिया में हुआ है, और ये राजस्थान की पॉपुलेशन इसने 6.85 करोड़ मानी गई है। 5.66 इंडियन पॉपुलेशन का परसेंटेज है इसका, सातवां रैंक है राजस्थान का एज पर पॉपुलेशन। और कास्ट पर जाति को पहली बार जोड़कर इंफॉर्मेशन कलेक्ट की गई थी। ऐसा कब किया गया था? ब्रिटिश राज 1931 में एक बार हुआ था। और ये पूरी एक्सरसाइज 2200 करोड़ रुपए की इस पर खर्चा आया है। और कास्ट काउंट का जो इंस्टेंस था आज़ादी के बाद एक ही बार देखा गया, जब केरल में 1968 में communist government under E S Namboodiripad to assess the social and economic backwardness of lower classes, नीची जातियों की सोशल बैकवर्डनेस को काउंट करने के लिए, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस कितनी उनकी पिछड़ी हैं, वो मार्जिनलाइज्ड हैं सोसाइटी से, कितनी डाउनग्रेडेड हैं, या फिर उनकी परिस्थिति कितनी ख़राब है, इकोनॉमिक परिस्थिति। तो आर्थिक सर्वेक्षण था एक तरह का, आर्थिक और सामाजिक सर्वेक्षण, सोशल इकोनॉमिक सर्वे था 1968 में जो हुआ और 1971 में पब्लिश हुआ। टॉप थ्री districts राजस्थान के पॉपुलेशन के हिसाब से अगर हम देखें तो जयपुर 66.2 लैक्स, जोधपुर 36.8 एंड अलवर 36.74। मैप में आप रिकॉग्नाइज कीजिए, आपकी मैप की प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको पता भी चल जाएगा, Jaipur, Alwar, Jodhpur. Lowest districts देखिए, हर चीज़ यहाँ पर ज्योग्राफी से आप रिलेट कर सकते हैं। राजस्थान एक सूखा इलाका है, आंध्र प्रदेश है, ड्राई एरिया है, एरिड जोन है, यहाँ पर बहुत एक्सट्रीम डेजर्ट क्लाइमेट भी है। तो इस तरीके से वहाँ पर जो डेजर्ट क्लाइमेट है, ऑफकोर्स वहाँ पर रहना बहुत मुश्किल होगा। तो Jaisalmer stands first in the list which is having the lowest population, काफ़ी बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। और दूसरा प्रतापगढ़ और सिरोही, ये नए नए बने हुए districts हैं, छोटे districts हैं, यहाँ पर इलाका भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल प्लेन हो, इसलिए वहाँ पे पॉपुलेशन काफ़ी कम दिखाई गई है। decadal growth, हर दशक में कितनी पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो इसका रेशियो हम देखें तो 2001 का राजस्थान का जो था वो 28.88 था, इस बार का 21.31 या 21.3 है। इंडिया का decadal growth इस बार का 7.17.70 है। इंडिया में इस दशक में 17.70 पॉपुलेशन परसेंटेज पॉपुलेशन बढ़ी है, ठीक है, मतलब 2001 की बात, 2011 की बात करें इंडिया लेवल की, और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की पॉपुलेशन 21.3% बढ़ी है।
अगर हम पूरे पिछले साल के Census का देखें तो 1901 में Census शुरू हुआ तो 1921 में पहली बार डाउनग्रेड देखा गया और उसके बाद कभी डाउनफॉल नहीं आया। ये वो दौर था जब प्लेग थे, अकाल थे, बहुत बड़े बड़े अकाल पड़ रहे थे। 1981 में एक भयानक स्पाइक दिखाई दिया था 32.97 परसेंट का। उसके बाद से डाउनवर्ड ट्रेंड है और ये ट्रेंड अभी कह रहा है कि राजस्थान का 21.31 टोटल ग्रोथ इस बार नापा गया है, जो कि भारत के एवरेज ग्रोथ से ज़्यादा है। decadal ग्रोथ अगर देखें टॉप थ्री, मतलब इस दशक, एक दशक में कितनी पॉपुलेशन वहाँ बढ़ी, तो बाड़मेर आपको 32.5 परसेंट पर नजर आएगा। क्योंकि देखिए ये जितने कम पॉपुलेशन वाले districts हैं इनके बढ़ने के ज़्यादा चांस, इनकी बढ़त ज़्यादा दिखाई देगी। आप एक से दो होंगे तो आप बोलेंगे लोग हंड्रेड परसेंट हो गए, आप एक सौ एक से एक सौ दो होंगे, एक सौ पाँच भी होंगे तब भी लोग बोलेंगे पाँच परसेंट बढ़ा है। तो that is making it difference. तो आप याद करने के लिए सिंपल लगा सकते हैं, जो रेगिस्तानी इलाके जहाँ सबके सबसे कम पॉपुलेशन है वही आपको decadal ग्रोथ में हाईएस्ट मिलेंगे। बाड़मेर जहाँ पर एक्चुअली रिफाइनरीज वगैरह मिलने के बाद काफ़ी पॉपुलेशन इंडक्ट हुई है, इसलिए बाड़मेर का आपको 32.5 दिख रहा है। जैसलमेर 31.8 नेचुरल है। ये districts हैं ये बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन एकदम से बढ़ रही है, सुविधाएं बढ़ गई हैं, नहर आ गई है, तो जो खाली गांव थे वो भी भरने लगे हैं। जोधपुर में 27.7, जोधपुर इस एरिया का सबसे बड़ा शहर है और यहाँ पर लगभग काफ़ी जो मिनिस्टर्स और काफ़ी टॉप ब्रास मिनिस्टर्स जोधपुर से ही रहे हैं। तो पॉलिटिकल कुछ फ़ायदे के कारण, कुछ लोकेशन के कारण ये सिटी काफ़ी डेवलप हुई है, तो एक अच्छा बड़ा कमर्शियल सेंटर भी है ये, तो इसलिए यहाँ पर काफ़ी डेवलपमेंट दिखाई दे रहा है। साउदर्न राजस्थान की अगर या वेस्टर्न राजस्थान भी गए तो सबसे बड़ी सिटी है ये, इसलिए यहाँ पर आपको decadal ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा मिली है। हर कोई यहाँ बाड़मेर जैसलमेर से चाहता है मैं जोधपुर में सेटल हो जाऊँ, इसलिए यहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा है। decadal ग्रोथ में लो ग्रोथ करें तो गंगानगर फर्स्ट, झुंझुनू और पाली, ये तीनों डिस्ट्रिक्ट में decadal ग्रोथ काफ़ी कम दिखाई दी है। इसके पैटर्न का मेरे पास कोई खास एक्सप्लेनेशन है नहीं। अब रूरल अर्बन डाटा मतलब शहरी और ग्रामीण, देखिए ये भी बहुत ज़रूरी होता है Census में हम पता करें कि हमारी कितनी पॉपुलेशन गाँव में रहती है, कितनी शहर में रहती है। ऐसा करने से हम अकॉर्डिंगली देख पाएंगे कि हमारे यहाँ ज़्यादा माइग्रेशन तो नहीं है, है तो किस अकॉर्डिंग पॉलिसीज़ बनानी है, तो बहुत मदद करता है ऐसा डाटा, तो इसलिए बनाया गया है। तो रूरल पॉपुलेशन राजस्थान में पचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत लोग गाँवों में रहते हैं जी, इसका मतलब पूरी पॉपुलेशन के 5.15 करोड़ 6.85 में से 5.15 करोड़ लोग रूरल पॉपुलेशन में काउंट होते हैं। अर्बन एरियाज में 1.70 करोड़ रहती है, जो कि 25 परसेंट लगभग राजस्थान की पॉपुलेशन है। ग्रोथ की बात करें तो रूरल ग्रोथ लगभग 19 परसेंट लोग बढ़े हैं रूरल इलाकों में, लेकिन शहरी इलाकों में 29 परसेंट लोग बढ़े हैं। ये शहर बढ़ते जा रहे हैं, माइग्रेशन बढ़ता जा रहा है, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ के लोग शहरों में मूव कर रहे हैं, इसके लिए आप बोल सकते हैं कि अर्बन ग्रोथ ज़्यादा दिख रहा है। हाई अर्बन एरियाज जहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, बिल्कुल जयपुर सबसे बड़ा एरिया है। जोधपुर सेकंड है, कोटा थर्ड है। कोटा का आपको थोड़ा शॉकिंग लगेगा, लेकिन आप सही बताऊँ तो यहाँ पर काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है। आसपास में जो एरिया है हाड़ौती का, यहाँ का सबसे बड़ा सिटी, और इसने एक अपनी अलग ही पहचान बनाई है एजुकेशन हब के रूप में, इसलिए यहाँ पर आपको काफ़ी चेंजेस मिलेंगे। और लोअर अर्बन एरिया में मैंने वैसे ही बताया कि देखिए प्रतापगढ़, डूंगरपुर और जैसलमेर, ये सब इलाके आदिवासी इलाकों में आते हैं। यहाँ पर जो सिटी कॉन्सेप्ट से ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ, लोग अभी भी गाँव में ज़्यादा रहते हैं, तो इनकी पॉपुलेशन भी कम है, इसलिए लोएस्ट अर्बन एरिया में इन तीनों का नाम है। High rate of urban growth district, अब बात हो रही है ग्रोथ किस प्रतिशत से बढ़ रही है। देखिए अलवर जो है यहाँ पर काफ़ी बड़ी बड़ी टाउनशिप डेवलप हुई है, भिवाड़ी हुआ, बहरोड, नीमराना, शाजापुर, यहाँ पर काफ़ी फैक्ट्रीज आई। इन फैक्ट्रीज के आने से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक शहरी पॉपुलेशन का डेवलपमेंट हुआ है और आगे जाकर और ज़्यादा दिखेगा आपको, क्योंकि मास्टर प्लान का हिस्सा है। दिल्ली एनसीआर में आने से यहाँ काफ़ी शहरी पॉपुलेशन इंडक्ट हुई है। दौसा में भी कुछ कुछ ऐसा ही है कि अब दौसा में भी आसपास से करौली, भरतपुर आदि से लोग आने लगे हैं, क्योंकि जयपुर से भी नज़दीक है, तो यहाँ भी एक इंक्रीज देखा गया है। बारह जो है यहाँ पर मेरे को पास कोई खास एक्सप्लेनेशन नहीं है, वहाँ से आपको याद करना पड़ेगा। अलवर, दौसा, बारह, ए डी बी। लोएस्ट की बात करें तो वही डूंगर और प्रतापगढ़, यहाँ पर कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं आया क्योंकि दोनों आदिवासी इलाकों में ज़्यादा है, एस सी एस टी की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है यहाँ। ग्रामीण इलाकों में बात करें तो देखिए जो डिस्ट्रिक्ट जिनकी पॉपुलेशन कम है वहाँ ग्रोथ ज़्यादा दिखाई देगा। वही जैसलमेर और बाड़मेर, वहाँ पे पॉपुलेशन कम है तो वहाँ जितने लोग बढ़ेंगे तो हाईएस्ट दिखेगा चौंतीस पॉइंट पाँच और थर्टी थ्री पॉइंट वन। बांसवाड़ा में भी कुछ कुछ ऐसा ही है, इसके लिए आपको याद करना होगा। रूरल ग्रोथ डिस्ट्रिक्ट में लोएस्ट रेट, कोटा एक अच्छा खासा शहरी इलाका बन चुका है तो वहाँ सिक्स पॉइंट वन है, गंगानगर में सेवन पॉइंट थ्री है और झुंझुनू में एट पॉइंट फाइव है। ये वही एरियाज हैं जहाँ काफ़ी कम ग्रोथ हुई है एक डेकेड में। पॉपुलेशन डेंसिटी की अगर हम बात करें राजस्थान की कि एक के स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं, तो राजस्थान का 200 है, 2001 में एक सौ पैंसठ था और इंडिया का 382 है। पॉपुलेशन डेंसिटी देखिए वही जो सबसे डेंस शहरी इलाके होंगे वहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होगी। जयपुर में 595 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर है, तो भरतपुर में 503, ये काफ़ी एक शॉकिंग था, कोई पैटर्न नज़र नहीं आ रहा था। दौसा तो हमने अभी देखा कि दौसा में काफ़ी ज़्यादा decadal ग्रोथ हुई थी, इसलिए हम बोल सकते हैं कि फोर्टी फोर सेवन सिक्स हाँ है, लेकिन भरतपुर का काफ़ी शॉकिंग था कि भरतपुर एकदम दो नंबर पे 503 और 476, ये आपको बिल्कुल याद करने होंगे। लोएस्ट ग्रोथ में बिल्कुल वही इलाके जो रेगिस्तान है, जहाँ एरिड कंडीशंस है, रहना टफ है, जैसलमेर, बीकानेर एंड बाड़मेर, बहुत ईजी है इसको याद करना। <clears throat> तो ये थे सारे डेटास। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने काफ़ी सपोर्ट किया चैनल को, और मैं चाहूँगा आप और सब्सक्राइब कराएं और ये फ्री एजुकेशन है लोगों तक फैलाएं और लोगों को ज्वाइन करवाएं। चलिए धन्यवाद आपका, नमस्कार, टेक केयर और अपनी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जारी रखें। सिलेबस लंबा लगेगा, डरना नहीं है, पढ़ते रहना है। Thank you.